Gautam Adani, ये नाम तो आप सबने सुना ही होगा और अगर नहीं सुना तो सिर्फ गूगल पे जाके देखिए कि क्या चल रहा है अभी। हाँ, और सबसे पहले मैं ये कहना चाहता हूँ, Adani is not India and India is not Adani. तो ये इंडियन फ्लैग के पीछे छुपना तो बंद कर दीजिए, ओके। दो साल पहले एक हिंडनबर्ग की सबसे पहले एक रिपोर्ट आई जिसमें ये देखा गया था, उन्होंने ये बताया था कि कैसे जो अ, अदानी ग्रुप है उनकी रॉन्ग प्रैक्टिसेस हो रही है, कैसे उन उन्होंने पैसे फेक कंपनीज में फॉरेन में डाले और वहाँ से फिर इंडिया में आए और बहुत सारे झोल करके शेयर प्राइसेस को इंक्रीज़ किया गया, ये एलिगेशंस लगाए थे। तभी पहली बार अदानी ग्रुप ने बोला नहीं नहीं ये तो बेसलेस एलिगेशंस है, we don't support them, हमारा इससे कुछ लेना देना नहीं है, माना चलो ठीक है। दूसरी बार एक साल बाद अगर फिर वो कंपनी ने एक और एलिगेशन लगाया, फिर उसमें सेबी को इन्वॉल्व किया, सेबी के चेयरमैन माधवी बुच को इन्वॉल्व किया कि इनकी पर्सनल इंटरेस्ट है इसमें, तब भी बोला गया कि हाँ ठीक है, इस ये तो बेसलेस है क्योंकि ये तो प्राइवेट कंपनी है, कुछ भी कर सकती है, मान लिया चलो ठीक है, क्योंकि चलो ठीक है हिंडनबर्ग तो ऐसे भी प्राइवेट कंपनी है, वो शॉर्ट सेलर है, तो उनको तो पैसे बनाने से मतलब है कि वो अटैक करती है, जो बड़ी बड़ी कंपनीज होती है उनके फाइनेंसेस चेक करके अटैक करती है और then they earn money by doing that. चलो ठीक है मान लिया, पर दिस टाइम ये बहुत ही सीरियस है। क्यों? क्योंकि यूएस की जो एक कोर्ट है तो उसने ये एलिगेशंस लगाया है कि एक प्रोजेक्ट को पास करवाने के लिए अदानी ग्रुप ने इंडिया के स्टेट को, स्टेट ऑफिशियल्स को पैसा खिलाया। अभी आपको ये क्वेश्चन होगा कि ये कंपनी इंडिया की है, प्रोजेक्ट इंडिया का है और जो भी इन्वॉल्व है वो इंडियंस है, तो इसमें US कोर्ट और यूएस की जो एजेंसीज है वो क्यों इन्वॉल्व हो रही है? तो इसमें ऐसा नहीं है, इसमें ऐसा है कि अदानी ग्रुप है इंडिया में और यूएस की एक कंपनी, वो दोनों मिलके ये प्रोजेक्ट इंडिया में करने वाले थे और जो एनर्जी, ग्रीन एनर्जी होती है अपने लोगों को बेचने वाले थे, ये है। और वो प्रोजेक्ट को पास करवाने के लिए ब्राइब दी जा रही थी। तो अभी यूएस का लॉ ये कहता है कि अगर यूएस की कोई कंपनी है और दुनिया में अगर कहीं पे भी वो प्रोजेक्ट पास करवाने के लिए अगर वो वहाँ पे ब्राइब देती है तो that is considered as an criminal activity, क्योंकि उस उसमें यूएस के सिटीजन्स का, यूएस के लोगों का पैसा लगा होता है, तो वो इन्वेस्टर्स के इंटरेस्ट को देखते हुए that is considered as a criminal activity. तो ये इसीलिए ये फ्रेम हुआ। इसमें एफबीआई ने बहुत बोल रही है कि बहुत क्रेडिबल एविडेंस सबमिट किए है, जैसे कि फिजिकल फ़ोन हो गया, बहुत सारी मतलब ऐसे एविडेंसेस है, प्रोमिनेंट एविडेंस जिससे ये प्रूव हो सके कि इनके इन्वॉल्वमेंट है। और ये तक कहा गया है कि अदानी जी, गौतम अदानी जी खुद वहाँ पे वो मीटिंग्स में बैठते थे और वहाँ पे ये पूरा प्लान उनको समझाते थे, ये तक कहा गया है। आप सम-, सोच रहे हो कितना डीप तक ये गया हुआ है कि एक इतनी बड़ी बिलियनर आदमी ये सब चीज़ों में इन्वॉल्व है, ऐसा यूएस कोर्ट ने कहा है। और उनके not only Adani ji but उनके साथ साथ उनका नेफ्यू और सात लोग या आठ लोगों के अगेंस्ट ये चार्जेस फ्रेम हुए हैं। तो अगर इसके इसके रिगार्डिंग अगर ये केस के रिगार्डिंग अगर आपको पूरी डिटेल में जानना है तो I would recommend you to just go on that the website of the justice department of the court and then वहाँ पे उन लोग ने पूरी स्टेटमेंट दी हुई है। अदानी ग्रुप ने भी अपनी स्टेटमेंट सोशल मीडिया पे रिलीज़ की है और बहुत सारे रिपोर्ट्स है जैसे फाइनेंशियल टाइम्स हो गया, टाइम्स ऑफ इंडिया और बहुत सारे जो इंटरनेशनल न्यूज एजेंसीज है उन लोग ने भी रिपोर्ट अपनी पब्लिश करी है with all the minor details, so small small details. तो आप वो जाके पढ़िए, it will be better for you to understand these these issue. Okay, तो आपको डिटेल में पता चलेगी कैसे इन्वेस्टिगेशन करी गई, कब से चालू हुआ ये इशू पूरा, कब से चल रहा है, वो सारा उसमें उन लोग ने दिया हुआ है। तो वो आप पढ़ लिए तो आपको भी पता चल जाएगा कि ये क्या है। देखो, तो मैं यहाँ पे टेक्निकल लीगल चीज़ें डिस्कस करने नहीं बैठा हूँ। अगर आपको पढ़ना है तो मैंने जैसे बताया कि आप ऑल जो जस्टिस डिपार्टमेंट मतलब जो कोर्ट है उसकी जो ऑफिशियल स्टेटमेंट है वो पढ़ लीजिए। अडानी ग्रुप ने भी अपना जो स्टेटमेंट रिलीज़ किया है वो पढ़ लीजिए। और बहुत सारी ऐसी इंटरनेशनल भी न्यूज़ एजेंसीज है, उन लोगों ने अपनी रिपोर्ट और इंटरप्रिटेशन के साथ पब्लिश की है, तो वो जाके आप देख लीजिए, आपको बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा वो पूरा ये मैटर क्या है। ना आपका समझना, ये केस समझना इसीलिए ज़रूरी है क्योंकि अगर ये प्रोजेक्ट पास हो जाता तो इसकी इसमें जो भी एनर्जी बननी थी ना वो आपको बेची जाती, और इसमें ये प्लान था कि महँगे मार्केट भाव से महँगे में बेचा जाना था और स्टेट गवर्नमेंट लेने को तैयार नहीं थी, इसीलिए इनको ब्राइब दी गई to pass this project and buy the energy and sell it. तो ये आपके जेब के ऊपर ही बर्डन होता, तो ये पूरा था। अभी इसमें बहुत दो तीन मेरे फंडामेंटल्स बेसिक क्वेश्चन है जो मैं आज डिस्कस करने वाला हूँ। सबसे पहला क्वेश्चन ये है कि ये कंपनी प्राइवेट कंपनी है, ओन्ड बाय प्राइवेट ओनर्स है एंड मैनेज बाय भी प्राइवेट स्टेक होल्डर्स है, तो इसमें गवर्नमेंट का इन्वॉल्वमेंट कुछ भी नहीं है कंपनी में, ये सेमी गवर्नमेंट कंपनी भी नहीं है। सिंपली इसमें गवर्नमेंट का इन्वॉल्वमेंट ये होता है कि अगर कोई प्रोजेक्ट होता है ये कंपनी को देंगे, अदानी ग्रुप को, वो प्रोजेक्ट अदानी ग्रुप फिनिश करेगी और गवर्नमेंट इनको पैसा देगी, दैट्स इट, इसमें और कोई इन्वॉल्वमेंट नहीं है। तो गवर्नमेंट के ऑफिशियल स्पोक पर्सन आके ये जस्टिफिकेशन क्यों दे रहे हैं कि ये जो एलिगेशन है वो बेसलेस है, जबकि कंपनी खुद कोई एक स्टेटमेंट लिख के दे दिया कि ये बेसलेस एलिगेशन है, बट गवर्नमेंट की बीजेपी गवर्नमेंट के ऑफिशियल स्पोक पर्सन आके वहाँ पे इन लोगों को प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रही है कि ये तो बेसलेस है, जब ये ब्राइब दी गई तब तो स्टेट गवर्नमेंट में कांग्रेस की गवर्नमेंट थी, छत्तीसगढ़, तेलंगाना, कर्नाटका, इन सब तीन चार स्टेट का नाम आ रहा है, तो ये तो ये बोल। बट सबसे फंडामेंटल क्वेश्चन यहाँ पे है कि why these government officials are going in this.
ये एक सबसे पहला फंडामेंटल क्वेश्चन यहाँ पे ये है। तो कुछ ना कुछ तो गड़बड़ हुई है इसमें, कुछ ना कुछ तो, तभी तो ये लोग आ रहे हैं ना। इस, ऐसे तो बहुत सारे इश्यूज देश में चल रहे हैं, जैसे मणिपुर का इश्यू है, ये महाराष्ट्र में जो वहाँ पे अभी दो दिन पहले जो ब्राइब दी जा रही थी नेशनल जनरल सेक्रेटरी, वो मतलब रंगे हाथ कैमरे पे पकड़े गए। यूपी में जो दस बच्चे मर गए जल के छोटे छोटे, उसके ऊपर कोई बात नहीं। बहुत सारे अदर इश्यूज है, उसके ऊपर कोई बात नहीं, पर ये इशू इनके लिए इतना इंपॉर्टेंट क्यों गया? तो प्राइवेट कंपनी है, तो ये क्वेश्चन वहाँ पे खड़ा होता है ना। अभी अगर बीजेपी के नेशनल स्पोक पर्सन ही इसमें इन्वॉल्व हो गए तो उनके भक्तों का भी इन्वॉल्व होना ज़रूरी था, वो तो ऑफकोर्स बनता है। तो वो भी वहाँ पे डिफेंस में आ गए, उन्होंने पूरी वहाँ पे पता नहीं कहीं का कहीं पॉइंट जोड़ के उन लोग ने एक्सपोज करना शुरू कर दिया कि ये तो डीप स्टेट का ये है वो है, उनको इन्वेस्टमेंट रोकना है, ये करना है, वो करना है। पर पर मुझे मुझे एक सिंपल सा सवाल है कि एक एक कंपनी तो है नहीं इंडिया में, एक ही बिलियनर तो है नहीं इंडिया में, इतने सारे बिलियनर्स हैं, इतनी बड़ी बड़ी कंपनीज है, उनके अगेंस्ट तो हुआ नहीं। इनसे पुरानी भी कंपनी है, टाटा देख लो, पर फिर स्टील वाली कंपनी देख लो, मित्तल्स दुनिया में सबसे बड़ी कंपनी है। तो यूएस का अगर इतना ही अगर बदला लेना या फिर ये सब करना अगर इनके पास वो है, तो वो why they they just want to attack Adani group? सिम ये सवाल क्वेश्चन आपके मन में होगा ना, why Adani group always? Okay, why not Ambanis, why not Tatas, why not Mittals, why not Infosys, why not TCS? अगर ऐसा ही होता तो ये सब कंपनीज क्या कर रही है, मतलब वहाँ पे उनके भी तो प्रोजेक्ट दुनिया भर में चल रहे हैं ना। इन ऐसा तो है नहीं कि सिर्फ अदानी जी के ही चल रहे हैं, अदानी जी के तो प्रोजेक्ट चल रहे हैं और हर जगह उनके ऊपर क्वेश्चन हो रहा है। ऑस्ट्रेलिया में हुआ माइनिंग प्रोजेक्ट, बांग्लादेश में ऑलरेडी गवर्नमेंट ने, हाई कोर्ट ने वहाँ भी हाई कोर्ट ने बोल दिया कि प्रोजेक्ट को रिवेल्यूएट किया जाए। श्रीलंका में ये प्रॉब्लम हो रही है, म्यांमार में भी ये हो रहा है, अब फिर अफ्रीका केनिया ने ऑलरेडी प्रोजेक्ट कैंसिल कर दिया। फिर और एक अफ्रीका के कोई तो प्रेसिडेंट ने बोला था कि मुझे मोदी जी ने बोला कि आप अदानी जी को प्रोजेक्ट दीजिए। तो ये ये जो सारी चीज़ें हैं ना, इसमें हाथ काले किए गए हैं, तब जाके कोई आपके ऊपर एलिगेशन लगाया गया है कि आपने वहाँ पे आग लगाई है, आपके हाथ में से बू आ रही है वहाँ पे। तो आप ऐसा नहीं बोल सकते कि मेरे हाथ में से बू नहीं आ रही है, मैंने परफ्यूम लगाया, ये आप नहीं बोल सकते। So this are the this is the fundamental question, right, कि भाई क्यों why always Adani, why not other companies? अगर इसको गवर्नमेंट ने सही तरीके से हैंडल किया होता तो आज बात यहाँ तक नहीं पहुँचती। अगर पहले इन्वेस्टिगेट कर लिया होता, ठीक है, तो आज यहाँ तक बात ही नहीं पहुँचती। पर आज पहुँच गई है ना, आज इंटरनेशनल छीछालेदर हो रहे हैं, क्योंकि यूएस अभी भी सुपर पावर है, ये हमें नहीं भूलना है।
चाहे वो कितनी भी हो, पर यूएस सुपर पावर है, they influence everyone, at least seventy to eighty percent countries in the world. तो आज ये जो इन लोग ने हुआ है, राइट, तो इंटरनेशनली भी ये चीज़ रिकॉग्नाइज होगी कि भाई ये अगर अदानी ग्रुप यहाँ पे आ रहा है, क्योंकि सिंपल बात है ना, आज अगर अदानी ग्रुप के ऊपर एलिगेशन लग रहा है, चलो प्रूव हो ना हो वो नेक्स्ट बात है, लेकिन अगर एलिगेशन भी लग रहा है तो उनके खुद के कंपनी के बैलेंस शीट पे प्रॉब्लम होगा ना, कि वो समझो आज कल को अगर कहीं और अफ्रीका में अगर प्रोजेक्ट डालने वाले थे, लेकिन अफ्रीका की एक कंट्री ने ऑलरेडी एक प्रोजेक्ट कैंसिल कर दिया है, तो वहाँ पे उनका भी यूनियन है ना, वहाँ पे वो लोग भी क्वेश्चन करेंगे ना कि ये कंपनी ने हमारे साथ ये गलत किया है और यूएस ने अभी अभी इन लोग के पास एलिगेशन, इनके ऊपर एलिगेशन लगाए, तो दिस विल गो रॉन्ग. ये तो इंटरनेशनली चीचा लग रहा ना। और फिर जो फॉरेन ऑलरेडी देखो एफडीआई तो ऑलरेडी कम हो गया है, पिछले दस सालों का सबसे कम अभी चल रहा है, और नए इन्वेस्टमेंट भी आने के लिए क्वेश्चन होगा कि भाई कंपनीज तो यहाँ पे रॉन्ग प्रैक्टिसेस कर रही है, हमारे पैसे कहीं और जा रहे हैं, कहीं और जा रहे हैं, कहीं कुछ हो रहा है, पैसों का हमारा कहाँ से मिलेगा उनको पैसा, कहाँ से मिलेगा हमारा अर्निंग। तो ये सब चीज़ें ना हमें देखनी पड़ेगी, हमें एज अ सिटीज़न भी देखना पड़ेगा कि कौन सी गवर्नमेंट कौन क्या इश्यूज़ को कैसे हैंडल करती है। मतलब इधर सीधा बोल दिया कि हाँ नहीं है, पर वहाँ पे यूएस में बैठी कोई एजेंसी बिना इंडिया में पैर रखे ये पूरा इन्वेस्टिगेशन कर रही है, कोई एक प्राइ-, चलो वो तो फिर भी गवर्नमेंट एजेंसी है, वो एक प्राइवेट कंपनी के पास पूरे पेपर पड़े कि इसने ये चीज़ यहाँ पे इतने पैसे यहाँ से यहाँ डाले, इसमें ये इन्वॉल्व था, इसका फैमिली मेम्बर ये था, उसके पास पूरे लिंक पड़े, पर इंडिया की एजेंसी ये चीज़ नहीं कर पाई। तो कहीं ना कहीं तो इन्फ्लुएंस है, क्योंकि इंडिया की एजेंसी ये चीज़ नहीं कर पाई। वहाँ पे सात समुद्र पार यूएस में बैठी कंपनी, वहाँ पे बैठे बैठे उन लोग ने पूरा ये केस सॉल्व कर दिया। सॉल्व तो नहीं किया, एलिगेशन लगा है जो भी हो, पर उनके पास एविडेंस तो है, तो यू वर्क ऑन दैट. तो इंडियन गवर्नमेंट इसके ऊपर तो काम करने के लिए तैयार ही नहीं है। दूस एफबीआई ने भी कर दिया ये चीज़, फिर से कर दिया। अब भी बस दो महीने पहले की तो बात है, दो महीने पहले ही ये वो आ, पन्नू के असैसिनेशन में एक एक बंदे को आ, जेल कर दी इन लोग ने, वो वहाँ पे भी उन लोग ने कन्विक्ट कर दिया एक बंदे को, और बस दो महीने के बाद ये बिजनेस वाला आ गया। तो यहाँ पे तो हमारी इंटरनेशनली तो हमारी इमेज को डेंट हो रहा है कि इंडियन घर इंडियन गवर्नमेंट कर क्या रही है यहाँ पे, वहाँ पे एजेंट्स को भेज रही है, फ्रॉ पैसे में फ्रॉड कर रही है, ये सब तो हो क्या रहा है ये सब। अगर देखो सिंपल सी बात है, अगर अगर अदानी ग्रुप इनोसेंट है, हम तो अभी भी इनोसेंट ही मान रहे हैं क्योंकि गिल्टी नहीं प्रूव हुआ है, बट हमारा कहना ये है कि अगर इनोसेंट है तो आप इन्वेस्टिगेशन करके प्रूव कर दो। आपने ना ही इन्वेस्टिगेशन करी ना ही कुछ करा, जो भी इन्वॉल्वमेंट है जो भी यहाँ पे स्टेक होल्डर का, आप समझ रहे हो, सेबी एक आपके आपके आप, आप हमारे जैसे हमारे जैसे जो मिडिल क्लास लोग हैं उन लोग ने वहाँ पे पैसे डाले शेयर मार्केट में, और सेबी उसकी उसकी वो आप आप बोल लो कि उसकी मैनेजर है, फंड मैनेजर है, आप ऐसा समझ लो। सेबी को ये देखना है कि कहीं इलीगल प्रैक्टिस ना हो रही हो, क्योंकि लोगों ने अपने हार्ड अर्न मनी डाले कि चलो हमने आज पैसे डाले, आज से 20 साल बाद जब हम रिटायर होंगे तब हम इसी पैसे से जो हमने अर्न किया है उसी से हम अपना जीवन गुजारेंगे। लोग ने ये सोच के डाला होता, पर क्या हुआ उसमें सेबी की चीफ जो थी वहाँ पे माधवी बुच, उनका इन्वॉल्वमेंट आ गया। चलो हमने हम तो ये भी मानते कि वो भी इनोसेंट है क्योंकि वो भी गिल्टी नहीं, पर एटलीस्ट वहाँ पे होता है ना कि उनके पास एलिगेशन लगा है तो उनको वहाँ दूसरी साइड, एक साइड तो ये चल रहा है, दूसरी साइड तुम सिर्फ एक मीम बना दो किसी के ऊपर, तुम जेल तुमको जेल में डाला जाएगा। राहुल गांधी राहुल गांधी संजय सिंह, देन वो आ, क्या नाम है उनका, तृणमूल कांग्रेस की जो एमपी थी, उन लोग ने क्वेश्चन उठाए, संजय सिंह को जेल में डाल दिया। राहुल गांधी की भी सदस्यता चली गई थी, यही बिकॉज ऑफ these only. तो देखो प्राइम मिनिस्टर और अडानी उनके रिलेशन तो ओपनली दिख रहे हैं, पर क्या वो उसी की वजह से ये चीज़ें हो रही है? Why not we as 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 a good country, okay, why not our agencies able to find these flaws in the system? Why aren't we able to investigate all these issues, all these case, all these criminal activities going on? If not, चलो ठीक है, हम हम तो अभी भी मान ही रहे ना, मैंने तो पहले भी बोला कि ना ही अदानी ग्रुप इसमें गिल्टी है अभी तक, ना ही कोई और, बट हम we are still we are still considering them as innocent. But if that's so, अगर एलिगेशन लगे तो it's it's the agency's responsibility, right? गलत तरीक, मतलब हर जगह एक मीम बना दिया, कुछ ये छोटी मोटी चीज़ें करती, तो वहाँ पे तो ईडी सीबीआई सारे वहाँ पे लग जाएंगे, but not where the serious allegations are made. तो देखो इसमें मतलब मैंने क्वेश्चन उठाए भी नहीं, बट बहुत सारे क्वेश्चन ऐसे इसमें आ गए। मतलब आप जब सोचोगे, आप सुनोगे ये चीज़ तो आपको लगेगा कि हाँ ठीक है, ये तो हमें मानना ही चाहिए कि हाँ ये है, राइट। क्योंकि देखो सिर्फ एक कंपनी है नहीं, क्योंकि लोग बीजेपी लो, लोग तो यही बोल रहे हैं कि बिकॉज अदानी इतनी बड़ा ग्रुप है और इंडिया इतना बड़ा ग्रो कर रहा है, भाई मतलब ग्रो कर रहा है तो कौ, कौन सी सामने वाली कंट्री को वहाँ पे वो होगी, जलन होगी? मतलब तुम क्या सो मतलब कंपेयर कर रहे हो यूएस के यूएस और इंडिया को कि इंडिया बड़ा हो रहा है इसीलिए यूएस को जलन हो रही है तो ये सब कर रहा है। क्या मतलब कोई सेंस बन रहा है क्या? कोई सेंस नहीं बन रहा है इस बात का, कोई सेंस नहीं बन रहा है। सेंसिबल बातें करो, ये सेंसलेस बातें मत करो कि यू इंडिया का वहाँ ग्रोथ हो रहा है इसलिए यूएस को जलन हो रही है और इसीलिए वो अटैक कर रहे हैं। इंडिया में एक कंपनी तो है नहीं, इतनी सारी कंपनीज है। इन इन्फोसिस देख लो, आईटी में टीसीएस देख लो, दिख रही है ना वो कंपनी, पर क्या कभी कभी यूएस के एजेंसीज ने इनके ऊपर कुछ किया है क्या? नहीं किया ना। अडा अंबानी के ऊपर कुछ किया क्या? नहीं किया ना। कोई किसी और के ऊपर किया क्या? नहीं किया ना। तो फिर तो ये बेसलेस बातें तो पहले करना बंद कर दीजिए। और हम भी मानते हैं कि इनोसेंट है, but our agencies need to be more efficient and उनको ये सब चीज़ें सही से हैंडल करनी पड़ेगी, क्योंकि ये डायरेक्टली इनडायरेक्टली हमें भी अफेक्ट करता है। अगर ये प्रोजेक्ट अप्रूव हो जाता, अगर ये प्रोजेक्ट चालू हो जाता, तो एट दी एंड तो हमें ही पैसे देने थे ना। ऑलरेडी जो वो एक वो इंडोनेशिया कोल वाला इशू है जो हिंडनबर्ग के रिपोर्ट में ही आया था, वहाँ पे वो लोग ऑलरेडी गलत बिल पेश कर रहे थे। वहाँ पे गुजरात गवर्नमेंट ऑलरेडी पैसे मांग रही है अडानी ग्रुप से। ये सब बहुत बड़े बड़े इश्यूज है, पर इसको दबाया जाता है। इंडियन मीडिया का तो हाल ही छोड़ दो, मैंने इसीलिए इंडियन मीडिया का तो बात ही नहीं किया, क्योंकि इंडियन मीडिया तो लंगड़ा रहा है। वो बात करें हिंदू मुसलमान, यही करेगा वो, और आपको भी यही करवाएगा वो। आपको रियल इश्यूज से हमेशा वो लोग दूर रखेंगे। तो सोच समझ के आप डिसीजन लीजिए जब भी वोट देने जाते हैं, सोच समझ के डिसीजन लीजिए। भावनाओं में बह गया था थोड़ा, अम, क्योंकि अम, ये पिछले दो तीन सालों से देख रहा हूँ कि इस पर कुछ भी नहीं हो रहा है, बस इंडिया की इमेज पे डेंट लग रहा है। मुझे तो हंड्रेड परसेंट लग रहा है कि इंडिया की इमेज पे ये डेंट डेंटिंग हो रही है, अम, क्योंकि यूएस इतनी बड़ी कंट्री है, सारी जगह उनका इन्फ्लुएंस है, और उनके जो ये और ये पूरी इंटरनेशनल भी इंडिया में लगा है, मतलब ऐसा नहीं है कि सिर्फ इंडिया में, ये ऑस्ट्रेलिया में, न्यूजीलैंड, सारी जितनी बड़ी कंट्रीज़ है यहाँ पे, अम, जितनी भी बड़ी कंट्रीज़ है, सारे न्यूज़ चैनल पे यही चीज़ें अभी चल रही है कि इंडिया का billionaire involve in bribing state officials. तो ये सारे न्यूज़ पे चल रही है। तो बस मैं तो यही आशा करता हूँ कि मोदी जी जब अभी तो ऑफिशियल स्टेट विजिट पे है, तो जब भी आएंगे ये चीज़ पे ध्यान करेंगे और एजेंसीज को डायरेक्ट करेंगे कि भाई ये जो एलिगेशन है उसको आप गलत प्रूव करो, प्रूफ दे के कि ये चीज़ नहीं है। हम हम भी यही आशा करते हैं कि अदानी ग्रुप वो इनोसेंट प्रूव हो जाए with all the evidence, even though वहाँ पे चाहे अरेस्ट वारंट भी निकल जाए, बट इंडियन एजेंसीज को मैं कैपेबल मानता हूँ अगर उनको पूरे अच्छी तरीके से ओपनली उनको इन्वेस्टिगेशन किया जाए। वी वांट कि भाई अदानी ग्रुप भी ग्रो हो, क्योंकि वो लोग ग्रो होंगे तो जॉब्स भी सारी कुछ बढ़ेगी। ठीक है, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक सब्सक्राइब कर देना, लाइक कर देना और कमेंट भी कर देना आपका थॉट क्या है ये सारी जो बसड़ हो रखी है उसके ऊपर।